हेलो एवरीवन, गुड आफ्टरनून। कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब बढ़िया होंगे, मस्त होंगे, बहुत बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, बात ये है कि आ, मुझे ब्लॉग बनाना ही पड़ा क्योंकि मैं सोच रही थी कि मैं फर्स्ट सितंबर से ब्लॉग को स्टार्ट करूं, लेकिन कुछ बात ही ऐसी है कि मेरे व्यूअर्स को जानना ज़रूरी है कि मैं अपने ब्लॉग क्यों नहीं बनाती हूँ। तो बस उसी को लेकर मैंने सोचा कि आप सबसे मैं अपनी बात शेयर कर दूँ। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले जून के महीने में आ, मैंने डेली मैं कंटिन्यू वीडियो डाल रही थी। तो शॉर्ट वीडियो मैंने एक किसी का उठा के डाल दिया था अपने चैनल पर और चैनल की तो धज्जियाँ उड़ गई थी। चैनल का क्या हुआ, चैनल डिमोनेटाइजेशन हो गया और मेरे जो अर्निंग है ना वो बिल्कुल भी होना बंद हो गई, एक रुपया नहीं मिल रहा था। तो उससे थोड़ा सा जो है ना, थोड़ा सा इंसान जो है एकदम से शॉक्ड हो गई मैं। दूसरे दिन जब सुबह मुझे ये मैसेज आता कि आपका चैनल डीमोनेटाइजेशन हो गया तो बहुत ज़्यादा गुस्सा आया और अपने आप पे भी गुस्सा आया और साथ में सोचा कि शायद youtube का भी कसूर होगा, लेकिन मैं गलत थी। youtube का कोई कसूर नहीं होता इसमें, जो गलती है वो हमारी गलती है क्योंकि हमने काम ही कुछ ऐसा किया था कि अच्छे से हमारा चैनल चल रहा था, लेकिन हमें जो है पच नहीं रही थी, <laughs> खाना पच नहीं रहा था हमें, तो हमने ये कदम उठाया। तो आप सबसे भी मैं यही बोलूँगी कि आप सब कुछ ऐसा काम मत करिएगा जिससे आपका chaanel dimonotize हो जाए। तो करते क्या हैं लोग, मैंने काफ़ी वीडियो अभी भी देखी हैं, लोग क्या करते हैं, किसी का वीडियो उठा के डाल देते हैं और ऊपर अपना छोटा सा फ़ोटो एक साइड कॉर्नर पे कहीं भी एडजस्ट कर देते हैं। उससे क्या होता है फ्रेंड्स कि youtube देखता है कि ये इनकी खुद की मेहनत नहीं है, ये किसी का वीडियो है, तो वो आपको कॉपीराइट भी देगा और साथ में आपका चैनल जो है बहुत ही आसानी से डिमोनेटाइजेशन हो जाएगा। तो उससे आपकी दो साल की मेहनत हो, चाहे बीस साल की मेहनत हो, चाहे एक साल की मेहनत हो, आपकी पानी मिट्टी में मिलेगी मिलेगी। तो आ, मेरी तो सिर्फ दो साल की मेहनत है, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा था कि मेरी सालों की मेहनत पानी में मिल गई है। तो फ्रेंड्स, आप ऐसा का, आ, काम कभी मत करिएगा जिससे आपका नुकसान हो। तो मेरा तो काफ़ी हो ही चुका है, मैं आपको अपनी स्क्रीन में भी लेके चलूँगी वाई टी स्टूडियो पे, जहाँ पर मैं आप सबको दिखाऊँगी कि मेरे साथ आ, मतलब अभी chaanel dimonotize हुआ है या नहीं हुआ, क्योंकि आपको प्रूफ चाहिए ना। मेरा खुद का चैनल है, वन सितंबर को मेरा चैनल फिर से डिमोनेटाइजेशन हो जाएगा। डिमोनेटाइजेशन नहीं होगा, मोनोटाइजेशन हो जाएगा। तो आ, इतनी मेहनत, मतलब इसीलिए मैं मेरा कोई ब्लॉग नहीं आता है, नहीं तो मैं ब्लॉग बनाना कभी बंद नहीं करती हूँ। बस मन इसलिए नहीं करता है क्योंकि कहीं ना कहीं इंसान थोड़ा सा डिमोटिवेट हो जाता है। तो मैं भी कुछ इसी तरह से हुई हूँ और साथ में घर का काम भी इस समय आपको पता है बढ़ ही जाता है बरसात के मौसम में। तो अभी जैसे सब सब्ज़ियाँ हरी भरी सब्ज़ियों को देख रेख करना, काम भी बढ़ गए हैं और अगर ब्लॉग मिलते आपको तो और भी अच्छा हो जाता है, लेकिन ब्लॉग तो आपको मिले ही नहीं। लेकिन कोई बात नहीं, मैं अभी डेली सोच रही हूँ कि मैं ब्लॉग बनाना शुरू कर दूँगी। तो बस आ, उसी का वेट कर रही थी कि क्या पता मेरा चैनल फिर से मुझे वापस मिलेगा या नहीं। तो तीन महीने का मुझे वेट करना पड़ा है तो अगर मिल गया ना तो फिर तो ब्लॉग डेली आएँगे लेकिन नहीं मिला तो फिर मेरा नया चैनल ही कोई आएगा। तो ऐसे ही मैं ऊपर मेहनत करने का मेरा कोई आ, मतलब मेहनत करती जाती तो एंड में शायद मेरा चैनल मोनेटाइज हो या ना हो तो फिर दिक्कत आ जाती है। इतनी मेहनत से बंदा कैसे पीछे हट सकता है फिर। तो चलिए फ्रेंड्स अभी आ, बाकी वाली बातें जो है ना अपने नेक्स्ट ब्लॉग में करेंगे। तो फ़िलहाल मैं आप सबको लेके चलती हूँ अपने वाईटी स्टूडियो पे जहाँ पे आप सबको मैं बताती हूँ कि मेरा <laughs> नुकसान हुआ और मैंने कितना बड़ा जो है कारनामा किया था जिसका मुझे फल मिला है। तो चलिए फिर मैं आपको लेके चलती हूँ। अफसोस बहुत है मुझे लेकिन क्या करूँ रो भी तो नहीं सकती हूँ ना। बाकी बहुत सारे ऐसे यूट्यूबर हैं वो रोकर बता देते हैं भाई ऐसे हुआ ऐसे हुआ। लेकिन मैं अगर रोकर बता दूँ ना तो मुझे बाद में हँसी आती है यार मैं रोके क्यों बताई हूँ? तो ऐसा नहीं करना मुझे। तो आपको आप विद प्रूफ देख सकते हैं कि मेरे साथ क्या हुआ। तो चलिए फ्रेंड्स अभी मैं आपको दिखाती हूँ। चलिए फ्रेंड्स अभी मैं आपको लेके चलती हूँ अपने वाईटी स्टूडियो में। तो ये रहा वाईटी स्टूडियो का ऐप। तो यहाँ पर अभी देखिए मैं आप सबको बता दूँ कि अभी ये फ़िलहाल मैंने चार दिन से ये वीडियो डाली है, न्यू वाली वीडियो, जैसे ये लेब्राडोर पपी वाली और आप देख सकते हैं वन डे और ट्वेंटी वन हार्स हुआ अभी मुझे वीडियो को डाले हुए ये ट्वेंटी हार्स एक ही दिन में मैंने तीन से चार वीडियो डाल दी थी। तो अभी मैं फ़िलहाल आपको ये तो नहीं बताऊंगी जैसे ये देखिए ये मेरा ही चैनल है, ऊपर आप देख सकते हैं सुमो जॉइंट फैमिली का चैनल है। और ये साथ में आप नीचे देख सकते हैं डैशबोर्ड लिखा है, कंटेंट लिखा है, एनालिटिक लिखा है और कमेंट लिखा है और साथ में अर्न लिखा है। और मैं अर्न पे आपको लेके जा रही हूँ। यहाँ पर आपको देखिए अर्न का मतलब है कि आपको जो पैसा मिलता है यूट्यूब से वो आपका यहाँ पर आपको सेव होता दिखाई देता है। तो अभी मैं आपको दिखाती हूँ, यहाँ पर आप पूरा अपना रिव्यू देख सकते थे, एक वन मंथ का हो गया, टू मंथ का, थ्री मंथ का, आ, सब मिलता है आपको कि आपने अर्न कितने पैसे किए हैं एक मंथ में। तो यहाँ पर आपको देखिए क्या मिल रहा है अभी, your channel is not currently able to earn, आपका चैनल अभी पैसे नहीं कमा रहा है, ठीक है, इसका ये हुआ। तो अभी देखिए कि आपके चैनल पे कोई भी पैसा नहीं आ रहा है। तो यहाँ पे रीयूज़ कंटेंट है, चाहे आपका रीयूज़ कंटेंट आपने किसी का अप्लाई किया है आ, या मतलब कुछ भी आपने कुछ भी गलती की है तो आपको आ, आ, यहाँ पर अपील भी दी थी उन्होंने कि आप, अगर आपकी कोई गलती नहीं है तो आप उसी समय उसको बोल सकते थे यूट्यूब को कि मेरी कोई गलती नहीं है, ये वीडियो फेक है, ऐसे है ऐसे है, आपने मेरे chaanel dimonotize क्यों किया, आप उनको अपील कर सकते थे। लेकिन मैंने, मेरी गलती थी, मैंने किसी का वीडियो चुरा कर डाला था, तो मैंने इसलिए कुछ भी छेड़खानी नहीं की अपने चैनल के साथ। और मेरा ऐसे चौदह डेज़ के अंदर आपको मिल जाता अगर अपील करते तो। तो ये फर्स्ट ऑप्शन है, ठीक है। तो यहाँ पर सेकंड ऑप्शन मेरे लिए आया है, आ, अगर आपको, अगर आपका चैनल जो है रीअप्लाई के लिए मतलब आपकी गलती है तो आपने तीन महीने का वेट करना है। तो यहाँ पर फिर देखिए your can you can reapply starting from one September 2024, ठीक है, as long as your channel meet the following requirement. आपका, आपको कम से कम एक, ये देखिए 24 जून 2024 को ये लास्ट डे था उस दिन जिस दिन ये आ, मेरा सबमिट का अपील सबमिट करने का था। तब से लेके अब तक देखिए तीन महीने मंथ होने वाले हैं। तो यहाँ पर देखिए वन सितंबर को अभी मेरा चैनल फिर से शो होगा, मुझे रीअप्लाई का बटन आएगा। तो फ्रेंड्स यही था मेरा मेन जो मेरा वीडियो नहीं बनाती हूँ, कुछ भी मैंने यहाँ पर जल्दबाजी करने की कोशिश नहीं की थी। तो बस मुझे अभी ये देखना है, फर्स्ट सितंबर तक वेट करना है कि क्या ऑप्शन, ये नीचे देख सकते हैं आप रीअप्लाई का बटन आया है, ये अभी इसको आप प्रेस करोगे ना तो ये प्रेस नहीं हो रहा है क्योंकि इसका अभी ऑप्शन मुझे नहीं आया है। तो जब ये ब्लू कलर में हो जाएगा ना तब समझो कि मेरा रीअप्लाई का बटन आ जाएगा। तो बस इतना ही था फ्रेंड्स आप सबसे बात करना। तो चलिए अभी यहाँ पर आपको मैं लेके चलती हूँ अपने कंटेंट पे। ये देखिए इस हालत में भी आज पापा जी ने मेरी मदद करवाई। ये वाला वीडियो मैंने टू मंथ एगो से वीडियो डाला है, आप देख पा रहे होंगे। तो अभी थ्री मंथ होने वाले हैं मेरे चैनल को। आ, तो थ्री मंथ में ही उन्होंने मेरे चैनल जो है रीअप्लाई का बटन देना है। तो व्यूअर्स भी नहीं थे इतने ज़्यादा, लेकिन फिर भी मैं मेहनत कर रही थी। एक, एक ना एक दिन सोचा था कि सफलता मुझे मिलेगी। तो जब चैनल बैक हो जाता है ना, बहुत बहुत मुश्किल होती है फ्रेंड्स। तो चलिए अभी चलते हैं, बैक चलते हैं, आपसे बात करते हैं।
तो फ्रेंड्स अभी आपने देख ही लिया होगा कि मेरे वाईटी स्टूडियो की हालत क्या है। तो अभी जब मुझे वन सितंबर के बाद रीअप्लाई का बटन आएगा तो मैं वहाँ पे क्लिक कर दूँगी फटाफट से, क्योंकि मेरा चैनल मुझे वापस चाहिए किसी भी हालत में। तो फ्रेंड्स अभी मैं ब्लॉग को यहीं पे एंड करती हूँ। काफ़ी ब्लॉग लंबा भी हो चुका है और पसंद आए तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करना, क्योंकि मैं एक न्यू यूट्यूबर हूँ, चाहती हूँ कि मैं बहुत दूर आगे तक जाऊँ। तो अगर आप लोग मुझे सपोर्ट करना चाहते हो तो प्लीज़ नीचे दिए गए बेल आइकन को क्लिक कर लीजिए और सब्सक्राइब का बटन भी दबा दीजिए और लाइक भी ज़रूर कीजिए। तो फ्रेंड्स मिलते हैं कल नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।